Rahul Gandhi ने राजस्थान के धौलपुर के राजाखेड़ा और भरतपुर के नदबई में जनसभा की और इस दौरान उन्होंने bjp और pm modi को जमकर घेरा। क्या है पूरी खबर, देखिए इस रिपोर्ट में। rahul gandhi ने pm modi, केंद्रीय गृह मंत्री amit shah और बिजनेसमैन गौतम अडानी पर निशाना साधते हुए कहा कि जेब कतरा अकेला नहीं आता, तीन लोगों को साथ लेकर आता है। सबसे पहले एक बंदा आता है, आपका ध्यान इधर उधर करता है, उल्टी सीधी बात बोलेगा। पीछे से एक और बंदा आता है जो जेब काट लेता है और तीसरा बंदा देखता है कि जिसकी जेब कटी है, अगर उसने कोई आवाज निकाली तो उस पर आक्रमण कर दे, उसको डरा दे। नरेंद्र मोदी का काम आपका ध्यान इधर उधर भटकाने का है। वो टीवी पर आते हैं और कहते हैं हिंदू मुस्लिम नोटबंदी, मुझे सजा दो। ध्यान इधर उधर करने वाला नरेंद्र मोदी, जेब काटने वाला अडानी और बाद में लाठी मारने वाला amit shah. इतना ही नहीं, rahul gandhi ने आगे भी कहा कि आपने मीडिया में कभी किसी गरीब किसान को नहीं सुना होगा, लेकिन मोदी जी क्रिकेट और फिल्मी सितारों को जरूर देखा होगा। टीवी कभी आपको देश का दर्द नहीं दिखाता क्योंकि वो आपका नहीं है, अडानी का है। सुनिए rahul gandhi ने आगे क्या कुछ कहा।
मैंने कहा, शुरुआत में कहा, प्रेस के हमारे मित्रों, मगर ये हमारे मित्र नहीं है, ये अदानी के मित्र हैं। तो होता क्या है, नरेंद्र मोदी जी का काम आपका ध्यान इधर उधर करने का है, मीडिया का काम 24 घंटे आपके ध्यान को इधर उधर करने का। कभी आपने मीडिया में किसी गिर-, गरीब किसान को बोलते हुए देखा? कभी कभी आपने किसी मजदूर को बोलते हुए देखा है कि भैया मुझे तो मतलब मैं तो मर रहा हूं? सोशल मीडिया में दिख सकता है, मगर टीवी पे आपको नहीं दिख सकता। मंडी के सामने भूखे मर जाएं, टीवी पे नहीं आएंगे। टीवी पे आपको ऐश्वर्या राय दिखेगी, अमिताभ बच्चन दिखेगा, शाहरुख खान दिखेगा, क्रिकेट मैच दिखेगा। मगर जो सचमुच में देश की पीड़ा है, देश का जो दर्द है, वो टीवी में आपको नहीं दिख सकता, क्योंकि टीवी आपका है ही नहीं। टीवी अदानी का है। तो अदानी जी मोदी जी का चेहरा लगाते हैं और मोदी जी पूरा का पूरा धन अदानी जी को पकड़ा देते हैं और पीछे से लाठी लिए amit shah घूमता रहता है कि किसी ने कुछ सवाल पूछ दिया तो मैं देखूंगा। यह सिस्टम चल रहा है इनका, और यह सिस्टम तोड़ना है और यह टूटेगा।
db live ki report.